एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल knowledge Fatafat में। तो AKTU के सिर्फ ये छात्र exam form भर पाएंगे। जी हाँ गाइज, कौन-कौन से ऐसे छात्र होंगे जो AKTU का exam form और सेमेस्टर का भर पाएंगे और वही छात्र सिर्फ एग्ज़ाम दे पाएंगे। और जो exam form भरते समय समस्या आ रही है, exam form not open, contact your college for further detail, if your result is incomplete at one view please wait till result get uploaded, ऐसा अगर आ रहा है अपडेटेड तो इसका सोल्यूशन क्या है, ऐसा क्यों शो कर रहा, सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखना और हाँ, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ फटाक से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि पचास हज़ार फैमिली के करीब हम लोग हैं, तो फटाक से हमारी फैमिली फिफ्टी के की हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। पर आप लोग देख सकते हो सबसे मेजर जो प्रॉब्लम आ रही है exam form भरते समय ऐसा ऑप्शन आ रहा है। देखो रेगुलर के छात्र तो exam form आराम से भर लेंगे, उनको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन carry over के या चैलेंज वाले जो छात्र हैं उनके साथ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। अब ये क्यों आ रही है, इसका रीज़न क्या हो सकता है, कैसे सही होगा, बताता हूँ आपको। उससे पहले ये जान लो कि एग्ज़ाम कौन-कौन दे सकता है। बहुत सारे लोग अभी भी कंफ्यूज हैं कि सर मेरा सेकंड सेमेस्टर में बैक है, मेरा थर्ड सेमेस्टर में बैक है, मेरा फोर्थ सेमेस्टर में बैक है, क्या मैं exam form नहीं भर पाऊँगा इसमें? तो देखो एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ कि ये जो exam form ओपन हुआ है सिर्फ और सिर्फ बीटेक बी फार्मा की अगर बात करूँ, अदर कोर्स को छोड़ दूँ, तो fifth semester, six semester, seven semester और एट्थ सेमेस्टर के छात्रों के लिए ओपन हुआ है, ना कि first semester, second, third, fourth के लिए। अगर first, second, third, fourth semester में बैक आपकी है, ईयर बैक की कैटेगरी में आ रहे हो, तो उसका फॉर्म जब फरवरी लास्ट में जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए जब exam form अलग से आएगा फेज़ टू का, उसमें आप लोग भरोगे। इसमें अगर फिफ्थ सेमेस्टर के रेगुलर के छात्र हो तो exam form भर पाओगे, अगर फिफ्थ सेमेस्टर में बैक है तो exam form भर पाओगे, सिक्स सेमेस्टर का बैक है तो exam form भर पाओगे, सेवन सेमेस्टर का रेगुलर का exam form भर पाओगे, सेवन सेमेस्टर का carry over का exam form भर पाओगे और एट सेमेस्टर का carry over का exam form भर पाओगे। समझ गए सारी चीज़ें। बी फार्मा की बात बताया। और बीटेक वाले फिफ्थ सेमेस्टर और सेवन सेमेस्टर का रेगुलर और carry over का exam form भर पाएंगे, वो सिक्स और एट का नहीं भर पाएंगे। ये चीज़ें हो गई exam form भरने को लेकर, और यही लोग एग्ज़ाम दे पाएंगे। देखिए ये समस्या क्यों आ रही है, तो फिर से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा जितने लोग अभी तक वीडियो देख रहे हो सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दल-, जल्दी से जल्दी कर दीजिए, फिफ्टी के के करीब हम लोग हैं। देखिए exam form not open, contact your college for further detail. तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपका exam form ओपन नहीं हुआ है, कृपया अपने कॉलेज में कॉन्टैक्ट करें फर्दर डिटेल के लिए। लेकिन इफ़, इफ़ मतलब अगर your result is incomplete, I N C मतलब incomplete at one view, please wait till result get updated. अगर आपका result अभी अपडेट नहीं हुआ है वन व्यू पर तो प्लीज़ उसका वेट करिए। इसका कहने का ये मतलब है ये उन्हीं के साथ प्रॉब्लम आ रही है। अगर आपका कोई carry over का एग्ज़ाम दिए हो और अभी तक उसका result नहीं आया है, या तो आप चैलेंज वैल्यूएशन का फॉर्म डाले हो उसका result नहीं आया है, कोई ना कोई आपका result अभी पेंडिंग है पुराना वाला, तो ही उन छात्रों के साथ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है कि आपका जब तक कैरी ओवर का या चैलेंज जो डाले उसका रिजल्ट जब तक अपडेट नहीं हो जाता है तब तक आप रुके रहिए, exam form नहीं भर पाएंगे। एक समस्या ये हो गई, मैक्सिमम के साथ यही है। बाकी अगर आपका कोई result नहीं रुका है, कोई भी दिक्कत नहीं, कोई भी चैलेंज वैल्यूएशन का फॉर्म नहीं डाले हो, ना ही उसका result आने को बाकी है, ना तो carry over का आने को बाकी है, तो इस केस में आप अपने कॉलेज में कांटेक्ट करो। और बहुत सारे लोगों के साथ ये भी होगा कि 75% मतलब आपकी अटेंडेंस आपके पोर्टल पर अपलोड नहीं हुई होगी, तो ये भी रीज़न आ रहा होगा, समझ गए। तो result अगर आपका इनकम्प्लीट अभी कोई नहीं आया है और ऐसी समस्या आ रही है तो aktu का कहने का ये सेंस है कि आप अभी वेट करो और aktu जहाँ तक करेगा, जैसे 27 से 30 के आसपास exam form की डेट मान लो 30 दिसंबर तक रहेगी, तो aktu try करेगा 30 दिसंबर से पहले पहले आपका जो भी चैलेंज हो या जो भी पेंडिंग result हो उसको अपडेट कर देगा, उसको डिक्लेयर कर देगा, क्योंकि आपको exam form भी भरना है। अगर वो नहीं क्लियर करेगा भाई तो बच्चा exam form कैसे भरेगा, वो तो फंस जाएगा। जिसके पास एक मौका होगा बीटेक वालों के साथ, उनका क्या होगा, वो तो और बुरे फंसेंगे। तो ऐसा नहीं होगा मेरे हिसाब से aktu result आपका अपडेट कर देगा, तो आप लोग भी भर पाओगे exam form, समझ गए। इसी रीज़न की वजह से ऐसा दिखा रहा है। तो I hope so कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे नई वीडियो में नेक्स्ट साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।